नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अशोक शेरा और आप देख रहे हैं मेरा फेश्बूक और यूट्यूब आज मैं आपको एक अनोखा रेश्टोरेंट दिखाने जा रहा हूँ जिसको देखकर आप चौक जाएंगे इसरेंट के अंदर जाकर के पूरी चीज मैं आपको दिखाऊँ उससे पहले आप देखिए कि यह रेस्टोरेंट अंदर से कितना सांदार बना गवा है अब इस रेस्टोरेंट की खास बात मैं आपको बताऊं उससे पहले कुछ तस्वीर आपको दिखाना चाहूंगा आप देखिए कि एक रेस्टोरेंट के अंदर जितनी भी टेबल लगी हैं जो खाने की टेबल लगी हैं उसके पास में आपको रेल की पट्रिया बनी भी नजरा रही है या यूं कहें कि परतेक टेबल पर आपको एक रेलव ट्रेक भी नजरा रहा है अब आप सोच रहे होंगे कि इस रेस्टोरेंट में ये रेलवे ट्रेक क्यों बनाया है और टेबल पर रेलवे इस्टेशन क्यों बनाया है तो आपको सुनकर हैरानी होगी कि यहां पर आपको खाना परोशने वेटर नहीं बल्कि एक रेल आएगी आगे मैं आपको वीडियो में भी दिखाऊंगा कि किस परकार से रेल खाना परोसने एक टेबल पर आती है यहाँ पर खाना लेकर वेटर नहीं आता है बलकि एक ट्रेन से आपके टेबल तक खाना आ जाता है जब हमने इस रेस्टोनेंट में खाना खाया इस होटल में खाना खाया तो उसका भी हमने वीडियो बनाए और आपको मैं वो भी दिखाऊंगा कि कैसे एक ट्रेन खाना लेकर के टेबल तक पहुंचती है और वहाँ पर वेटर नहीं बलकि ट्रेन आती है जो आपकी मुबाइल की स्क्रीन पर नज़रा रही है सबसे खास बात बता दूँ कि आप सोच रहे होंगे कि इस परकार की होटल में खाना तो मेहंगा होगा तो मैं आपको बता दूँ कि इसमें खाना महंगा नहीं है आम जो बाकी होटलों की जो रेटें होती है खाने की ठीक उसके आसपास की दर है इस होटल में भी है तो यह होटल राजस्तान के जोधपूर में है जोधपूर के न्यू पाली रोड जो फ्लाई ओवर है उसके पास में रिक्तिया भेरुजी सरकिस से ठीक पहले वेजिटीरियन होटल इसका नाम है वेजिटीरियन किच्चन एंड बंकेट इसका नाम है आप देखिए अब मैं आपको इसका मेन्यू है वो दिखाऊंगा उससे पहले आप देखिए कि यहाँ पर जो बोटल है पानी की वो भी इसी होटल की ही आपको मिलेगी आप मैन्यू देखिए कि इसमें होटल में कौन सा खाना क्या किस रेट में मिलता है वो सारी चीज दिखाऊंगा और इस मैन्यू की खास बात देखिए आप इसके अंदर भी लिखा है मैन्यू स्टार्ट जैसे होगा या त्रीकन करपिया ध्यान दें जिस बरकार से आपको रे अग्रेजी पे तो यह अलग-अलग जो इसकी मैन्यू है वो सारी की सारी अलग-अलग शामान आपको खाने का हर प्रकार का फूड यहां पर आपको मिलेगा प्लेटफॉर्म की स्टॉल से मतलब यहां भी आप देखिए कि चाय कॉफी की इस प्रकार का नाम रखा है अभी दिखते और गाड़ी शुरू हुई है यह भी एक रेशिपी में अंदर सारी की सारी सबजियां आएगी सोनिया जी के यहां से यह सोनिया जी के यहां से इस प्रकार का नाम रखा है क्योंकि हर चाइनीज आईटम खराब नहीं होता यह भी नाम लिख रखा है खाना प्लेस और विल्स वाला ये भी नसीपी का नाम है अब आप आपका इंतजार अगले कुछ ख़णों में खतम होने वाला है क्योंकि आप ट्रेन खाना लेकर आने वाली है और आपको खाना परोसेंगी बल्कि एक ट्रेन आएगी बकाईदा ट्रेन चल कर आएगी और होरन बजा टीवी ट्रेन आपकी टेबल पर आएगी और आपको खाना परोसेंगी तो यह मेन्यू आपने पूरा देख लिया और अब जो है मैं आपको आगे वीडियो आपको दिखाऊंगा कि आप देखी किस परकार से एक ट्रेन खाना लेकर आ रही है और यह देखिए वहां से ट्रेन वहां से रवाना होने वाली है ठीक वहां से और आप ट्रेन आपर हमा परकार से डेकोरम किया है कि आप वहां पर जरूर बैठ कर खाना खाना चाहेंगे तो अब ट्रेन अगले किशना में यह देखो ट्रेन पहुंच गई है ट्रेन खाना लेकर आई है रोटी शबजी और शलाद जो हमने आप जो भी ओडर करोगे वह आपकी टेबल पर वाकरी में आप वहां जाओगे आपको अजीब सा लगेगा कि किस परकार से एक ट्रेन आपके लिए खाना परोष्ट है और आपको बीच में से कुछ और आइटम चाहिए तो आप वहाँ आपको व्यक्ति खड़ा में जलाएगा जैसे वेटर कहा सकते हैं उसको आप कहींगे कि हमें यह आइटम चाहिए तो मोबाइल से ओर करेंगे आपने तो और दूसरी बार आपको जो चीज चाहिए वह भी आ जाएगी हमारे रोटी एक और हमने ओर किय तो देखिए दूसरी बार हमारे लिए ट्रेन रोटी लेकर तुरंट आगई जैसे हमने ओडर किया तुरंद हमारे पास आइटम लेकर के आ जाएगी तो वाकई में यह अजीब वीडियो है जोदपूर अगर आपका कभी जाना हो तो जोदपूर में यह न्यू पाली रोड जो इत्या भिरूजी सरकील है उसे ठीक पहले होटल ताज हरी के ठीक सामने वेजिटेरियन किचन एंड बंकेट का इतनाम से एक होटल बनी है वहाँ आप जरूर खाना खाईगा बहुत अच्छा खाना है और आप देखिए रेल की पट्रियों की समय समय पर साफाई भी होत तो इस वीडियो को शेर कीजिए वाके में बहुत अच्छा वीडियो है बहुत बहुत सुक्रिया धन्यवाद कि उन्यवाद